अभी समाजवादी पार्टी के नियता कोई रोट पे आया आजम कहा थे इलम गए कोई आया रोट पे दीजल पेट्रोल के लिए लाठी खा रहे हैं प्रत प्रद्धर का मुस्लमान घृचन समाज पार्टी की सरकार बनाने के लिए संकल लिया सब्सक्राइब मुष्ण also करांप नहीं करना चाहिए वह वंकि अगर रहे हैं टाकि यह हमारे पीछे पीछे हमेशाद चलते रहें भागते रहें बिगण की खाए है पूरा आजमगड के मुसलमान बहुजन समाज पार्टी को ओड़ देदे के लिए तैयार है बहेंजी की नीतियों से सारे लोग खुस हैं बहेंजी की नीतियों से अमन्चमंज के लोग रहते थे उत्तर परदेश में एक भी दंगा नहीं होता था एक भी गुंडा नहीं रहता था जब बहेंजी की सरकार थी गुंडे सब इस परदेश को छोड़के भाग जाते थे इसलिए मानिया बहेंजी को मानिया बहेंजी मायोती जी को सारे लोग पसंद करते हैं सर उस समाज के लोग पसंद करते हैं हम लोग आजम गड़की दसो भीधान सभा की सीड़ से हम लोग बहुजन समाज पार्टी को जिता कर भेजने का काम करेंगे यहां कि हैं तो आज मं नेहीं सटय सब्सक्रास का नेहीं न 226 में आएंगे लिए देखेंगे प्रश केंक Одस आज महाने बहीं चाहरकार बनाएंगे भाई ऑजयर बारह में शत्तराइंस क्या हो इस था कर रहें आप देखिए यह तो उत्तर प्रदेश की जनता क्या यह है भाई जिसको तुने लेकिन इस बार पूरे मुसलमान समाज के लोग सर्ज सारे लोग तयार हैं कि बहुजन समाज पार्टी को ओड करना सपा क्यों अच्छी नहीं लग रही है आप लोग देखिए भाई साब जेल में गय को यह रोट पे जीजल पेड्रोल के लिए लाठी खा रहे हैं क्या आजम खा साब के लिए राठी नहीं खा सकते थे समाजवादी लोग आज इसलिए मुसलमान जो है उत्तर परदेश का मुसलमान बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनाने के लिए संकल्प जो है यह उत्तर परदेश बिपक्ष की जो सरकार के मैं बता रहा हूं देखिए उत्तर परदेश में जो सत्ता के बिपक्ष में बटें हैं लोग यहीं लोग के साथ मुसल्मानों ने दिया है मुसल्मानों ने निया है इसलिए हम लोग फिर संकल्प लेते हैं मुखमंतरी बनाना है मैं भी मुसल्मान हूं मैं भी साथ हूं तो सपा में हीत होगा तो बहुजन समाज पार्टी में हीत होगा जी ऐसा क्यों लगता रहाई मानिया बहाई जी की नितियों से सारे लोग खुछ हैं बचाही क्या है बाबा कहा बगा पहले बगाए पिर जो एक भी गुंड़ा नहीं भागा है आए दिन बलतकार आए दिन हत्या आए दिन लूट गसोट पूरे उत्तर परदेश में चल रहा है जी एक भी गुंड़ा मवाली इस परदेश को छोड़के नहीं भागा है आए दिन हमारी बहाई बेटियों की इजट आप रूखतरे में रहती है आज भी पढ़ने के लिए जाते हैं यह लोग कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यह लोग कहते हैं बेटी बचाओ को हमें हटाना है मान्या बहन जी को हाथी की सरकार को बनाना है 2025 को बेलकुल बेलकुल मान्या बहन जी पांचवी बार मुखमंतरी बनने जा रही है एक है के शुब बहुत यहां को सुरक्षा चाहिए समान चाहिए और बागी खाने-खिलानी वाली बात तो वह तो हमको ऊपर वाला देता है कहीं भी रहेंगे हमारे पास सुनर है क्वाने शयुक्षाम मेंगेस नहीं हैं हमारेख़ नहीं करह certains हैं ओनलगी उसर्पार और और कमारा वे भी सो को यह यह उनकी नीद है कि इन लोगों को ऐसा ही बना के रखो ताकि यह हमारे पीछे-पीछे हमेशा चलते रहें भागते रहें बिगड की यह खाए है इसके बाद और कुछ नहीं इनके पाद अरे हमें चावल किया चाहिए भाई हमें रोजगार चाहिए चावल और आटा देने से सिच्छा न मिलेगी आना ही रोजगार मिलेगा आया आप एक बार इनसे पूछ रहे थे बाबा ने गुंडा भगा दी अरे बाबा के पास ही इतने मुकजमे थे और 30 मुकजमे शाइद प्रदेश की कमान की उनकी क्या जवर्थ भगवान का बचन करना चाहिए तो राजी नहीं प्रदेश चलाना चाहिए नो कि वो मंदर चाहिए मंदर से पेट भरने वाला है सिक्षा रहाएं तमने हम जाने मंदर क्या है के चावान और बाखावान टो आब काहां नौकरी कहां मीले एरपोर्ट बेश दिए रेल्वेइ जाले तो नौकरी कहां से मिलेगी जिनस का देंद्र है मठी में रहे हैं मठी में रहे हैं इसलिए मंठी की परिबासा समझते हैं कि मठी से उन्हें सब कुछ मिला है लेकिन यहां तो दली तो पिछड़े और स्वर्ण समाज को जो बहन बाबा साथ के नाम से पथल लगाया गया उनको पूरी दुनिया जानती है जिस बाबा साहब के नाम से पत्थर लगा उसे सारी दुनिया जानती है बलकि इस राम को इस हनुमान को सिरिफ हिंदुस्तान में लोग जानते बाकि दुनिया के किसी देश में राम भगवान को नहीं जानते हैं और रही बात विकास की जो बहंजी ने अपने कारिकाल में इस देश में जो विकास किया वो नरंदर मोदी भी वहाँ गुजरात के मुखमंतीर हैं अगर जो विकास बता दे जो बहंजी ने यूपी में विकास किया है प्राइबेर इसकुल में फीज लगा जिया उन्होंने इस परदेश में उन गरीबों को जी घारी भीक मंगते थे जो भीक मंगते थे थे बहंजी उनको वेक बिल्डिंग बना के माने वर कांसी राम वासावज के तहदा देने का काम किया था और दूसरी बार जिना इस परदे पंदेट लोत नहीं काम पर ओट है जात धर्म पर ओट नहीं मिलता है अद्धरन अन्के पास मेरं और यह नहीं अगर भगमान तो सबके हैं अब भगमान से सारी दुनिया मांगती भगमान जो घटा आमको दे दी जिए और कहां भगमान के लिए 14 चौदा हज़ार करोड उपिया लगा जा रहा है जिस भगवान के पास सारे लोग मांगते हैं उस भगवान से उस भगवान से चौदा हज़ार करोड उपिया लगा के भगवान के मंदिर को मनाया जा रहा है बलकि देश का विकास करते हैं तो